नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल सुनील ब्लॉग पर। आज का ब्लॉग है कुछ खास, क्योंकि हम आपको दिखाने जा रहे हैं NMDC Bacheli के खनन क्षेत्र में एक खास अपडेट। आज विश्वकर्मा जयंती है और इस खास मौके पर यहां सुरक्षा को लेकर कुछ अहम कदम उठाए गए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, NMDC Bacheli ने आज खनन क्षेत्र में बाहरी व्यक्तियों और वाहनों के प्रवेश पर पूर्व प्रतिबंध लगा दिया है। यह कदम खनन क्षेत्र की सुरक्षा और वहां काम कर रहे कर्मचारियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए उठाया गया है। दोस्तों, यहां पर सिर्फ अधिकृत कर्मचारी और उनकी गाड़ियां ही अंदर जा सकती है। एनएमडीसी ने यह सुनिश्चित किया है कि किसी भी बाहरी व्यक्ति या वाहन को आज के दिन अंदर आने की इजाजत नहीं होगी। यह सिर्फ एक दिन के लिए है, क्योंकि आज विश्वकर्मा जयंती के मौके पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, सुरक्षा गार्ड पूरी मुस्तैदी से काम कर रहे हैं। हर आने वाले वाहन और व्यक्ति की जांच की जा रही है और सिर्फ उन्हीं को अंदर जाने दिया जा रहा है जिनके पास आवश्यक अनुमति है। Bacheli दंतेवाड़ा जिला में इस वर्ष औसत से ज्यादा वर्षा दर्ज की गई है। भारी बारिश के कारण बैलाडीला क्षेत्र में सड़कों, नालों इत्यादि का बहुत नुकसान हुआ है। साथ ही जन जीवन बुरी तरह से प्रभावित हुआ है तथा आम लोगों को विभिन्न प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। एनएमडीसी का खनन क्षेत्र भी इससे अछूता नहीं रहा है। एनएमडीसी के Bacheli खनन क्षेत्र में भी भारी बारिश के चलते बहुत नुकसान हुआ है। जगह जगह लैंड स्लाइड के चलते खनन क्षेत्र में सड़क मार्ग अवरुद्ध हुआ है। अभी भी बहुत सी जगहों पर चट्टान एवं मिट्टी के ढीला होने के कारण अभी भी लैंड स्लाइड होने का खतरा बना हुआ है। इसके अतिरिक्त भारी धुंध के कारण भी खनन क्षेत्र में खतरा बना हुआ है। अभी भी इस क्षेत्र में बारिश की संभावना बनी हुई है। इन खतरों को मद्देनजर रखते हुए आम नागरिकों की सुरक्षा हेतु विश्वकर्मा जयंती 17 सितंबर के दिन NMDC Bacheli के खनन क्षेत्र में बाहरी व्यक्तियों एवं वाहनों का प्रवेश प्रतिबंधित। इस संबंधित में जिला प्रशासन से भी एक आदेश जारी किया गया है। तो दोस्तों, यहाँ की सुरक्षा कितनी सख्त है ये आपने देख लिया। यह सब किया जा रहा है ताकि किसी भी तरह की अप्रिय घटना से बचा जा सके। दोस्तों, इस कदम से न सिर्फ खनन क्षेत्र की सुरक्षा सुनिश्चित होती है, बल्कि यहाँ काम करने वाले कर्मचारियों को भी एक सुरक्षित माहौल मिलता है। एनएमडीसी हमेशा से सुरक्षा को प्राथमिकता देता रहा और आज के इस मौके पर उन्होंने एक बार भी यह साबित कर दिया है। तो दोस्तों, आज का यह छोटा सा व्लॉग यही खत्म होता है। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। और हाँ, कमेंट में बताएं कि आपको ये सुरक्षा इंतजाम कैसे लगा। फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय विश्वकर्मा।